Hey guys, welcome to PM Paathshaala. आज हम करने जा रहे हैं गाइस RS Sharma का चैप्टर 12 जो बात करेगा state and varna society in the age of Buddha. सबसे पहले समझो इनकी मटेरियल लाइफ के बारे में पता कैसे चलता है, इवॉल्व होते होते कैसे एज ऑफ बुद्धा में स्टेट एंड Varna Society जैसी चीज़ें आने लग गई। तो देखो इनकी मटेरियल लाइफ का जैसे हम बात करें अगर north India specially in eastern UP Bihar में, तो उसका पता चलता है पाली टेक्स्ट से, संस्कृत सूत्रा लिटरेचर से और कॉम्बिनेशन विद आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस के थ्रू हमें पता चलता है कि भाई यहाँ पर अब बिगनिंग हो गई है सिक्स सेंचुरी बीसी के अंदर एन बी पी फेस का, यानी कि नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर जो कि इसका स्टैंड है। आपको एब्रीविएशंस पता होनी चाहिए। Glossy shiny type of pottery है। This pottery was made up of very fine fabric जो कि table ware of richer people जिसको सर्व सर्व किया जाता था उस तरह का। यहाँ पर पोट्री मिल रही है, आयरन इम्प्लीमेंट्स मिल रहे हैं, क्राफ्ट एंड एग्रीकल्चर हो गया है, बिगनिंग ऑफ मेटलिक मनी आने लग गए हैं, use of burn bricks, ring wells appear होने लग गए हैं। तो मतलब काफ़ी सारी चीज़ें डेवलप कर रही हैं। हम ये कह सकते हैं कि जो एनवीपी का फेस था ये किसका बिगनिंग है, सेकेंड अर्बनाइजेशन इन इंडिया, क्योंकि हड़प्पन टाउन्स फाइनली डिसअपियर हो गए थे। फिर धीरे धीरे आपका क्या अपीयरेंस हो रहा है टाउन्स आपके कब आए, मिडिल गैंगेटिक बेसिन में। तो सिक्स सेंचुरी बीसी के अंदर सेकेंड अर्बनाइजेशन अब बिगिन हो चुका है इंडिया के अंदर। मिडिल गैंगेटिक बेसिन में अपीयरेंस इसकी देखने को मिली है। बहुत सारे टाउन्स मेंशन है पाली संस्कृत टेक्स्ट में, जैसे Kaushambi, Shravasti, Ayodhya and so on, जो बताते हैं कि यहाँ पर एक्सकवेट हुई हैं चीज़ें और साइन रहे हैं हैबिटेशन के, मड स्ट्रक्चर्स के, ठीक है। उसके बाद ये कहता है आगे कि वुडन पैलेसेस फाउंड हुए हैं आपके पटना में, कुछ possibly belong to Mauryas modern times. Houses जो हैं ज़्यादातर मड ब्रिक एंड वुड से बने होते थे, नेचुरली पेरिश थे, moist climate of the middle Gangetic plain की वजह से। सेवन स्टोरीड पैलेसेस होते थे, पाली टेक्स्ट में इसका मेंशन है। ग्रेट इंक्रीज था पॉपुलेशन में, अगर आप पेंटेड ग्रेवेयर से करोगे ना एन वी पी डब्ल्यू का, तो डेफिनेटली पॉपुलेशन में काफ़ी इंक्रीमेंट हुआ है। Many towns were seats of government और वट एवर इसका कॉज रहा हो, लेकिन इवेंचुअली ये फिर market and came to be inhabited by artisans and merchants बन जाते थे। आर्टिशंस एंड मर्चेंट्स जो थे organise into guilds under their respective headmans. यहाँ पर अट्ठारह गिल्ड्स थे आर्टिशंस के, but the only guilds of smiths, carpenter, leather workers and painters are specified. Artisans और मर्चेंट जो थे वो फिक्स लोकेलिटीज टाउन्स में रहते थे। विसाज और मर्चेंट स्ट्रीट हमने वाराणसी का सुना ही है। यहाँ पर स्ट्रीट होती थी आइवरी वर्कर्स की, ठीक है। यहाँ पर स्पेशलाइजेशन था क्राफ्ट्स का, गिल्ड सिस्टम इवन बना हुआ था, क्राफ्ट्स हेरिडिटरी नेचर का होता था, सन भी लर्न करता था फैमिली में ट्रेड करने के लिए फ्रॉम the father, है ना, मतलब फादर उसको सिखाते थे बेटा तू भी सीख आगे, तू भी आगे ये काम करेगा।
फिर ना डिस्ट्रीब्यूशन बताया हुआ है नदन ब्लैक पॉलिश वेयर्स का कहाँ कहाँ पर था, तो आपको पता होना चाहिए सारे एरियाज़ के बारे में कि कहाँ कहाँ ज़्यादातर फैला हुआ था ये एरिया, ठीक है। उसके अलावा आपका जो प्रोडक्ट्स है क्राफ्ट्स के were carried over long distances by merchants के थ्रू जाते थे, यानी कि 500 कार्ट लोड्स होते थे गुड्स के, जिसमें कि fine textile goods, ivory objects, pots वगैरह होते थे। Important cities of the period जैसे कि आपके सिचुएटेड जो होते थे ना रिवर बैंक के ट्रेड रूट वहीं पे कनेक्ट होते थे, जैसे Shravasti was link with the Kaushambi and Varanasi, तो यहाँ पर great centre of trade in the age of Buddha रहा था। तो रूट फ्रॉम श्रावस्ती फिर वो ईस्टवर्ड गया, साउथवर्ड आपका कपिलवस्तु एंड कुशीनगर, फिर वैशाली होते हुए। तो उसके बाद जो ट्रेड था उसकी वजह से क्या आएगा, पैसा आएगा, तो पैसे का भी यूज़ होने लग गया। तो ना कुछ टर्म्स गाइस बड़े ध्यान से याद कर लो, क्योंकि छोटी छोटी टर्म्स हैं, याद होंगी तो पेपर में बड़े खुश रहोगे तुम। जो टर्म्स थी निष्का एंड सतामाना, ये वैदिक टेक्स्ट से ली गई हैं, are taken to be by names of coins के फॉर्म में इनको जानते थे हम, ठीक है। तो टर्म्स याद रखना, Nishka and Satamana use for the names of the coins, ठीक है। कॉइन्स क्यों देखने को मिल रहे हैं यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर trade facilitation. Coins actually found are not earlier than the six century BC, ये तो हम जानते ही हैं। इट सीम्स दैट कि वैदिक टाइम्स में ना एक्सचेंज जो होता था वो बार्टर सिस्टम से होता था और फिर वो करेंसी की तरह सर्व करता था। फिर धीरे धीरे coins made up of metal appear first in the age of Gautam Buddha, ये भी हम जानते हैं। अर्लीस्ट जो सिल्वर के फॉर्म में हुआ थ्रू अ फ्यू कॉपर्स के फॉर्म में अपीयर हुए। पंच मार्क पीसेस ऑफ जो आपके मेटल्स के पंच किए जाते थे, उसमें सर्टन मार्क्स लगाए जाते थे, हिल या ट्रीज, फिश, बुल, एलिफेंट ऐसे लगा के क्रिश्चियन। तो अर्लीस्ट जो होर्ड्स था दी कॉइन्स का वो आपका ईस्टर्न यूपी मगधा में मिलता था। पाली टेक्स्ट इंडिकेट करता है कि प्लेंटिफुल यूज़ हुआ हुआ है मनी का, जिससे पता चलता है कि वहाँ पर wages and prices were paid in it. तो यूज़ ऑफ मनी क्या हुआ, यूनिवर्सल हो गया, and even the price of dead mouse was estimated in it, ऐसा भी होता था। तो इट इज़ लाइकली दैट जो राइटिंग स्टार्ट हुई couple of centuries before Ashoka, वहाँ पर contributed to trade. Earliest records was probably not written on stone and metals, but वो पैरिशेबल थे, पैरिश किए जाते थे। राइटिंग के जो कॉम्पिलेशंस हैं वो सिर्फ लॉज या रिचुअल्स के साथ ही नहीं बल्कि बुक कीपिंग के लिए भी होता था। अभी तक हमने पढ़ा था ना लॉज, रिचुअल्स राइटिंग फॉर्म में लिखा हुआ है, लेकिन ट्रेड के लिए भी एक बुक कीपिंग बनाई गई थी जिसमें कितना टैक्स कलेक्शन हो रहा है, कितना प्रोफेशनल आर्मी को कितना मेंटेन करने में लगा, ट्रेड की जानकारी सब मिलता था। अच्छा, उस पीरियड में ही ना कुछ जो टेक्स्ट थे वो सोफिस्टिकेटेड मेजरमेंट से भी डील करते थे, उसको हम क्या कहते थे, सुल्व सूत्रास, जो कि which presuppose writing and which may have help the demarcation of fields and houses को डिमार्केट करने में हेल्प करते थे। अब ऑल द रूरल जो सेटलमेंट थी वो एनवीपी फेज से बिलोंग करती थी, have not been excavated, we can not think of beginning of craft, ये सब हम ना नहीं सोच सकते थे। फिर आपका क्या हुआ, middle Gangetic basin without a strong military base कैसे चल रहा होगा, ये सारी की सारी जानकारी। Tribes were available in the non agricultural living in towns helped by this. तो फिर we hear of the five trader deposition 500 ploughs के बारे में पता चला हमें।
तो from the NBP phase आप देखोगे कौशाम्बी आयरन टूल यूज़ होने लगे, जिसमें एक्सेस कई तरह की चीज़ें होती थी, डिस्कवर होने लग गई। गुड नंबर ऑफ आपके them belong to the earliest layers of NBP phase, probably meant for the use of peasants. वो सब कैश में, इन काइंड में उनको पे भी किया जाता था। कई सारे विलेज आपको पाली टेक्स्ट में मिलेंगे। टाउन्स जो थे वो सिचुएटेड थे in the midst clusters of villages में। न्यूक्लिएटेड रूरल सेटलमेंट होते थे जिसमें कि सारे के सारे जो लोग होते थे एट वन प्लेस सेटल्ड होते थे। And there के agricultural lands mostly outside settlement पहले अपीयर होने लग गई। पाली टेक्स्ट जो थे वो तीन तरह के विलेजेस के बारे में बताते हैं। एक कैटेगरी थी टिपिकल विलेज जो कि inhabited by various caste and communities में। इनका जो नंबर है बहुत लार्जेस्ट होता था। इनको हेड कौन करता था? एक विलेज हेडमैन होता था जिसका नाम होता था भुजाका। ठीक है, ऐसे ही सेकंड इंक्लूडेड सब अर्बन विलेजेस होते थे जिसमें क्या होता था, क्राफ्ट विलेजेस के नाम पे नाम पे जानते थे। फॉरेन से वहाँ पर कारपेंट्री हो रही है, ठीक है, in the vicinity of Varanasi में। तो ऑब्वियसली जो ये विलेजेस थे सर्व करते थे as markets for other villages और ये टाउन्स को लिंक करते थे, कंट्री साइड्स को लिंक करते थे। तीसरी कैटेगरी आती थी जो बॉर्डर विलेजेस होते थे, मतलब जो कंट्री साइड के लिमिट सिचुएशन है आपके सिचुएटेड हैं या विच मर्ज इनटू फॉरेस्ट। तो पीपल जो यहाँ के रहते थे वो आता foolers, hunters and a backward life जीने वाले लोग यहाँ पर आपको मिलते थे। तो तीन तरह के विलेजेस हमने अभी पढ़े। विलेज लैंड्स को फर्दर डिवाइड करा जाता था cultivable plots, plots and allotted family wise. तो हर फैमिली का जो कल्टिवेटेड प्लॉट करते थे with the help of members जो अपने घर के होते थे लोग, supplemented by that of agricultural labourers. तो फील्ड्स को फेंस किया जाता था, इरिगेशन चैनल्स को डग किया जाता था कलेक्टिवली बाय पेजेंट्स फैमिलीज, और फिर एक विलेज हेडमैन होता था जो उनको सुपरवाइज करता था। अब पेजेंट जो होता था उसको वन सिक्स्थ पे करना पड़ता था प्रोड्यूस का एज अ टैक्सेस फॉर्म। तो taxes were collected directly by whom? By the royal royal agents के थ्रू वो कलेक्ट होता था। Generally there were no intermediate landlord नहीं होता था between the peasant and the one hand and the state on the other. कई विलेजेस में ग्रांट जाती थी ब्राह्मण्स को, बिग मर्चेंट्स को फॉर देयर एंजॉयमेंट। हमने ये भी सुना है यहाँ पर कि लार्ज प्लॉट ऑफ लैंड पे जो वर्क करते थे with the help of slaves and agricultural labourers, उनको हम रिच पेजेंट्स बोलते थे। तो रिच पेजेंट्स को हम किस नाम से जानते थे एंशिएंट इंडिया में? गृहपतिज, who were almost same as Vaishyas. Rice एक आपका स्टेपल सीरियल प्रोड्यूस होता था ईस्टर्न यूपी बिहार में उस पीरियड में। Various types of paddy, paddy fields आपको पाली टेक्स्ट में डिस्क्राइब हुई मिलेंगी। Use of the term transplantation Pali में यूज हुआ हुआ है, संस्कृत टेक्स्ट में यूज हुआ हुआ है। लार्ज स्केल में paddy transplantation age of Buddha में शुरू हो गया था। पैडी ट्रांसप्लांटेशन या वेटी प्रोडक्शन, जो वेट पैडी प्रोडक्शन था वो ऐड किया गया था। इन एडिशन पेजेंट्स आपको प्रोड्यूस करते हुए दिखते थे बार्ली, पल्सेस, मिलेट्स वगैरह भी।
एग्रीकल्चर में ग्रेट एडवांसमेंट आ गई, क्यों? क्योंकि आयरन प्लोशेयर का यूज़ होता था, इमेंस फर्टिलिटी का यूज़ होने लग गया था between Allahabad and the Rajmahal. Place of technology जो थी वो क्या कर रही थी, आपका रूरल और अर्बन इकॉनमी को और ज़्यादा प्रमोट कर रही थी। तो आयरन ने बहुत crucial role six century BC में निभाया in opening the rain forested, rain fed जो फॉरेस्टेड या हार्ड सॉइल एरिया जो मिडिल गंगा का था, based to clearance, cultivation and settlement के लिए उसको यूज़ करना शुरू करा। और यहाँ के जो स्मिथ्स होते थे उनको पता होता था how to harden iron tools. Some tools from Rajghat जिसमें पता चलता है कि वो आयरन सोर्स से ऑब्टेन किए जाते थे, सिंहभूम और मयूरभंज से। तो it thus appears that people came to be acquainted with the rich iron mines का भी उनको पता था, जिसकी वजह से सप्लाई ऑफ टूल्स बढ़ता चला गया, जिसकी वजह से फर्दर क्या एनहांसमेंट हुआ, क्राफ्ट्स एंड एग्रीकल्चर। मतलब इकॉनमी कैसी चल रही है तो वो पता चलेगा अभी और अच्छे से। तो picture of economy that emerges from a study material कि भाई पाली टेक्स्ट में बताते हैं, much different from the rural economy of later Vedic time से, तो बहुत ही ज़्यादा अलग इकॉनमी होती जा रही है। तो क्या पता चल रहा है अब हमने फर्स्ट टाइम एडवांसमेंट देखी फूड प्रोड्यूसिंग इकॉनमी में, क्योंकि धीरे धीरे स्प्रेड हो रहा है ओवर द एलुवियन सॉइल आपका मिडिल गैंगेटिक बेसिन में। फिर अर्बन इकॉनमी बिगनिंग शुरू हो रही है। यहाँ पर it was an economy which provided subsistence not only to direct producers बल्कि और लोगों को भी जो कि वो नॉट फार्मर्स और आर्टिसंस नहीं भी हैं, पर उनको भी प्रोडक्शन जो है वो जा रहा है। तो ये सब कैसे पॉसिबल हुआ? क्योंकि अब टैक्सेस भी लिए जा रहे हैं, आर्मीज को भी मेंटेन किया जा रहा है लॉन्ग टर्म बेसिस में। तो एक ऐसी कंडीशन क्रिएट हो रही है जिसमें कि क्या बन रहा है, एक लार्ज टेरिटोरियल स्टेट्स, और वो भी सस्टेन्ड होते हुए चल रहा है। तो आप देख रहे हो किस तरह से डेवलपमेंट होती चली गई, इकोनॉमिक डेवलपमेंट होती चली गई, जिसकी वजह से सोसाइटी एक सस्टेनेबल लेवल पर जा रही है। अब समझते हैं इस जगह का एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम कैसा था। तो although we hear of many state in this period like Kosala, आपका ऑल ओनली कोसाला एंड मगधा बहुत ज़्यादा पावरफुल हुए, बहुत सारे स्टेट्स आए थे, लेकिन सबसे ज़्यादा पावरफुल कौन से थे? दो, कोसाला एंड मगधा। तो both of them were directly ruled by, no not directly ruled by, ruled by hereditary monarch जो कि क्षत्रिय वर्णा से होता था। तो जटकाज ऑफ द स्टोरी से पता चलता है previous birth of Buddha tell us that oppressive जो किंग्स होते थे, चीफ प्रिस्ट होते थे, उनको एक्सपेल किया गया था लोगों के द्वारा, नए किंग्स इंस्टॉल किए जाते थे। तो but occasions of expulsion were as rare as those of elections, है ना। तो किंग उसके बाद एंजॉय करता था highest official status, special protection दी जाती थी उसको। He yielded ground only to great religious leaders को देता था statue of the Buddha. This king was primarily a warlord होता था और and who led his kingdom from victory to victory. और ये आप बिंबिसारा के करियर और अजातशत्रु के करियर से पता लगा सकते हो। तो किंग ने रूल करता था with the help of officials, high officials भी होते थे, लो ऑफिशियल्स भी होते थे। हायर ऑफिशियल्स को हम महामात्रास कहते थे, जो कि वेरियस फंक्शंस करता था, जैसे मिनिस्ट्री का, मंत्री का, कमांडर का काम, जज का काम, चीफ अकाउंटेंट का काम, head of the royal harem का काम। तो it is likely that class of officer जो आयुक्त की जाती थी from similar function in some of the state. King कुछ एडमिनिस्ट्रेशन का काम with help of officers भी कराता था, जैसे कि Vassakara of Magadha and Dirghacharyana of Kosala, ये इफेक्टिव एंड इन्फ्लुएंशियल मिनिस्टर्स होते थे। First succeeded in sowing seeds of dissension in the ranks of Licchavis of Vishala and kind like that. तो generally they don't seem to belong to the clan of the king. ऐसे मिनिस्टर्स को ऑफिशियली आपका लेके आता था, तो मतलब बता रहा है कि high officer minister were largely recruited from the priestly classes of Brahmanas, यानी कि आपको यहाँ पर अब धीरे धीरे वर्णा सिस्टम नज़र आने लग जाएगा कि ज़्यादातर हाई ऑफिशियल्स या मिनिस्टर्स कहाँ से रिक्रूट किए जाते थे, प्रीस्टली क्लास ऑफ ब्राह्मणास से। तो in both Kosala and Magadha despite the use of punch mark coins जो कि सिल्वर के बने होते थे, influential Brahmin Sethis were paid by the grant of the revenue of the village. In doing so king को कुछ भी कंसेंट ऑफ द क्लैन लेने की ज़रूरत नहीं होती थी, but the beneficiaries were granted only revenue. ठीक है, तो रूरल एडमिनिस्ट्रेशन था वो किसके हाथ में होता था भाई? अभी तो हमने अर्बन एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ा ना, रूरल एडमिनिस्ट्रेशन विलेज हेडमैन के हाथ में होता था। तो इन द बिगिनिंग जो हेडमैन था वो फंक्शन करता था as a leaders of the tribal regiment, जिसको हम ग्रामीणी कहते थे, जो कि लीडर होता था ग्रामा का और ट्राइबल मिलिट्री यूनिट का। तो जैसे जैसे लाइफ सेडेंट्री होती गई, प्लाउ कल्टीवेशन वेल एस्टैब्लिश हो गया, ट्राइबल कंटिजेंट सेटलमेंट डाउन हो गया, एग्रीकल्चर होने लग गया, और Gramini therefore was transformed into a village headman. तो कौन बना? जो ग्रामीणी होता था वही आपका विलेज हेडमैन बनने लग गया। तो प्री मॉडर्न टाइम्स में क्या होता था कि जो विलेज हेडमैन होता था उसको डिफरेंट टाइटल्स के नाम से हम जानते थे, तो ये आ सकता है। तो ग्राम भोजका, ग्रामिनी, ग्रामिका ध्यान रखना है। तो 86,000 Gramika said to have been summoned by the Bimbisara, और नंबर जो थे वो कन्वेंशनल है, but it shows that village headman को काफ़ी इंपॉर्टेंस दी जाती थी, उसके डायरेक्ट लिंक होते थे किंग्स के साथ। ठीक है, क्योंकि वही असेस करता था, टैक्सेस कलेक्ट करता था, लॉ मेंटेन एंड ऑर्डर करता था, तो ये सब उसके इंपॉर्टेंट काम थे। अच्छा, इस टाइम का आर्मी एंड टैक्सेशन सिस्टम देखो तो रियल इंक्रीज स्टेट पावर का इंडिकेट करता है कि भाई formation of large professional army हो रहा है। At the time of Alexander's invasion, Nanda ruler जो था मगधा का, उसने पास बीस हज़ार कैवलरी, दो लाख इन्फेंट्री, दो हज़ार हॉर्स चैरियट्स एंड चार हज़ार एलिफेंट्स होते थे। Chariots were losing their importance not only North East India but आपके नॉर्थ वेस्ट इंडिया में भी, क्योंकि वहाँ पर क्या गए थे, where they have been introduced by the Aryans. तो बहुत फ्यू एलिफेंट्स जो थे maintain by the rulers of the state in north west, और आपको ऐसा देखने को मिलेगा कि न्यूमरस एलिफेंट थे जिसकी वजह से मगधन प्रिंसेस को एज मिली और उन्होंने नंदास को हरा दिया था। उसके बाद यहाँ पर फिस्कल सिस्टम जो था वो फेम बेसिस पे होता था। Warrior and priest, Kshatriyas and Brahmanas exempted from payment of taxes. किस किस को टैक्स नहीं देना पड़ता था? ये सारा भार टैक्सेस का किस पर होता था? वैश्यास या गृहपति। सो यहाँ पर बाली एक टैक्स होता था, वॉलेंट्री पेमेंट होती थी made by the tribesman to their chiefs in Vedic times. ठीक है, कंपल्सरी पेमेंट होती थी जो पेजेंट को देनी ही होती थी in the age of Buddha. And officers called Balish अध्यक्षास जो होते थे उनको डायरेक्ट किया जाता था कि आप इनसे कलेक्ट करिए। तो one sixth of the produce जो था वो एज अ किंग को देना पड़ता था पेजेंट को।
पेजेंट्स देता था किंग को, ठीक है। टैक्सेस को असेस करना, कलेक्ट करना रॉयल एजेंट करता था विलेज हेडमैन के थ्रू। एडवेंट ऑफ राइटिंग पूरा असेस करके देख लिखा विखा जाता था, सारा लेखा जोखा होता था। फिर यहाँ पर birth stories of Buddha speaks of cases जहाँ पर peasant left the country of the king क्योंकि उनको ऑपरेसिव बर्डन ऑफ टैक्सेस से बचना होता था। आर्टिजन एंड ट्रेडर्स को भी टैक्स पे करने पड़ते थे दोस्तों, क्योंकि artisan were made to work for a day in the month of the king और traders had to pay customs on the sale of their commodity. तो टोल जो कलेक्ट करता था इनके, वो क्या नाम होता था उसका, या तो सुल्किका या फिर सुलाध्यक्षाज होते थे जो कि इनका टैक्सेस को कलेक्ट करते थे। King of the period no longer summoned by the samiti सभा, ये सब नहीं रखता था। पॉपुलर असेंबली प्रैक्टिकली डिसअपियर हो गए थे कब, पोस्ट वैदिक टाइम्स में। तो यहाँ पर एक ट्राइबल इंस्टीट्यूशन था, they decayed and disappeared as tribal, जो आपके ट्राइब डिसइंटीग्रेटेड वरना सब सब कुछ खत्म हो गया था। क्या बचा था, सारा सिस्टम ले लिया था वर्ना एंड कास्ट ग्रुप में। सो कास्ट लॉस कस्टम ज़्यादातर आपके ड्यू वेट इनके होते थे, लॉ बुक्स होती थी और उसके अकॉर्डिंग चलता था। तो पॉपुलर असेंबलीज आपके succeed only in small kingdoms, बाकी तो सब कुछ खत्म ही हो गया था। इमरजेंस हो गई थी लार्ज स्टेट्स कोसाला एंड मगधा, तो यहाँ पर इतने बड़े बड़े असेंबलीज होना मुश्किल हो रहा था, तो फिर वो सिर्फ ऐसे नहीं करके, तो being tribal the old assembly होती थी वहाँ पर, लेकिन सर्कमस्टेंसेज चेंज हो गए तो फिर बड़े बड़े शहरों में ऐसी सभा सभेला होना बंद हो गई। स्मॉल बॉडी कॉल्ड परिषद जिसमें एक्सक्लूसिवली ब्राह्मण्स को रखा जाता था। और इसके अलावा स्मॉल रिपब्लिक्स भी थे, सरकाज एंड लिच्छवीज फ्लरिश कर रहे थे। रिपब्लिकन एक्सपेरिमेंट देखते हैं यहाँ पर, तो republican system of the government जो था वो either in the Indus basin था या foot hills of Himalaya eastern UP में था। रिपब्लिक जो होते थे इंडस बेसिन के may have been the remnants of Vedic tribes, although some monarch may have been followed by republics. Uttar Pradesh, Bihar, ये पीपल यहाँ पॉसिबली इंस्पायर होते थे by the old ideals of tribal equality. तो in the republic real power किसके हाथ में थी? ट्राइबल ऑलिगार्कीज के। रिपब्लिक ऑफ साख्या एंड लिच्छवीज में क्या होता था? Ruling class belong to the same clan same varna. तो राजा सेट द असेंबली रखते थे वो। लेकिन पोस्ट मॉडर्न टाइम्स के बाद republics of Malwa, Shudrakas and Kshatriyas and Brahmanas were given citizenship, but slaves and higher labourers को देते थे, उनको एक्सक्लूड रखते थे। तो in the state situated in the Beas river Punjab membership was restricted. ठीक है, तो एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी जो साक्याज एंड लिच्छवीज की थी वॉज सिंपल। क्या होता था खाली यहाँ पर? राजा, उपराजा, सेनापति और ट्रेजरर। तो यहाँ पर सेवन कोर्ट्स होते थे जो कि for trying the same case for after the another. Licchavi republic में बहुत अच्छा काम नहीं करते थे। In any case certain states थे in the age of Buddha were not ruled by hereditary kings but by person जो कि असेंबलीज को संभालता था। ट्राइबल की हर राजा को फ्री था to maintain his own little army under senapati. States well establish थे in the age of Buddha. Thinkers के पता चलता है, देखो दिगर निकाया है ना, जो अर्लीस्ट पाली बुद्धिस्ट पाली टेक्स्ट में उसमें बताया भी गया है कि अर्लीस्ट ह्यूमन स्टेज वो बहुत हैप्पीली रह रहे थे। देन प्राइवेट प्रॉपर्टी कॉन्सेप्ट आया, फिर लड़ाई झगड़े शुरू हो गए। किस पे लड़ते थे? दो ही चीज़ों पे लड़ते थे लोग, property and women. Social order and legislation इस टाइम का। देखो Indian legal and judicial system जो था वो ओरिजिनेट हुआ इस पीरियड में। तो फॉर्मली जो लोग थे वो ट्राइबल लॉ से गवर्न होते थे, लेकिन जब क्लास डिस्टिंक्शन आनी शुरू हो गई, यानी कि भाई अब ये सिस्टम आने लग गया कि ट्राइबल कम्युनिटीज़ को चार वर्णों में डिवाइड करा जाएगा, यानी कि ब्राह्मणा, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्रा। तो फिर अब इनको ट्राइबल लॉ से थोड़ा चलाओगे, फिर आप चलाने लग गए इनको धर्म सूत्रास से। इसमें लेट डाउन की हुई थी कि इन चार वर्णों की क्या ड्यूटीज़ हैं, क्या सिविल लॉ है, क्या क्रिमिनल लॉ है, पर वो किसके ऊपर बेस्ड होने लग गया? वर्णा डिवीजन के ऊपर। जिसका जितना बड़ा वर्णा वो उतना pure. Higher the order of the moral conduct expected by civil and criminal law. बाकी जो disabilities were imposed on the Shudras as it was happening earlier also, they were deprived of religious and legal rights and relegated to lower position. They could not be invested with उपनयन नहीं कराया जाता था इनका, है ना, रिचुअल होता था। तो crimes committed by them against the Brahmanas and others were punished severely. तो ऑन द अदर हैंड जो क्राइम्स था committed by Shudras were punished lightly. तो जो लॉ गिवर्स थे उन्होंने एम्फेसाइज करा जो fiction that Shudras were born from the feet of the creator, so the member of the high varna specially the Brahmin shun the company of Shudra. उनको नहीं, उनका फूड उनका लगा हुआ नहीं खा सकते थे, मैरिज रिलेशंस नहीं रख सकते थे, मतलब ब्राह्मण और शूद्रास का एक तरह से कोई रिश्ता नहीं होता था, ठीक है। He could not be appointed to high post. कौन? शूद्रास को हाई पोस्ट पे नहीं अपॉइंट किया जाता था। He was specifically asked to serve the twin born as slave, artisan and agricultural labourer में काम कर सकते थे। वो कहते थे तुम इसी दो चीज़ों के लिए बने हो, स्लेवरी करो या आर्टिसन एग्रीकल्चरल लेबर करो, ठीक है। तो in this respect even Jainism and Buddhism did not take any substantial change in the position of the Shudras के लिए वो कुछ ज़्यादा खास ना नहीं कर पाए, हालांकि अलाउड करते थे। Even Gautam Buddha visited the assemblies of Brahmana, Kshatriya, Grihapati, householder, but the assembly of Shudra is not mentioned in his connection. तो इसलिए उन्होंने यहाँ पर आ, लिखा है कि उनका भी कुछ पता ही नहीं था। तो civil and criminal law punishment by administered by royal agents, जो कि रफ एंड रेडी पनिशमेंट रखते थे, स्कॉर्जिंग करना, बिहेडिंग करना, बता रहे हैं कि tearing out of the tongue, criminal offences में पनिशमेंट दी जाती थी। तो although the Brahminical law books जो थी to account the social status of different varnas in framing their law, they did not ignore the custom of those non Vedic tribal का ऐसा नहीं था खाली उनका ही लिख दिया जी, नॉन वैदिक ट्राइबल ग्रुप्स का भी लिखा हुआ था और gradually absorb the Brahminical social order. Indigenous tribal people थे, फिक्टिशियस थे सोशल ओरिजिन के, व्हाट इज फर्दर इंपॉर्टेंट. तो age of Buddha is important क्योंकि उसमें ancient Indian polity, economy, society ने डेफिनेटली एक शेप क्रिएट करी थी। तो agriculture based on the use of iron tools आपके एलुवियल एरियाज में, इसकी वजह से क्या हुआ, एडवांस फूड प्रोडक्शन बढ़ गया, इकॉनमी अच्छी हो गई। तो पर्टिकुलरली ईस्टर्न यूपी बिहार चमक गए थे क्योंकि एलुवियल सॉइल इतनी फर्टाइल सॉइल, आयरन बस मिल गया, इतनी अच्छी यहाँ पर ये काफ़ी रिच स्टेट हो गए। तो it was possible to collect taxes from the peasants क्योंकि वो रेगुलर टैक्सेस भी दे रहे थे, ट्राइब्यूट भी दे रहे थे। तो फिर इसकी वजह से वर्ना सिस्टम आया, वहाँ पर फंक्शंस ऑफ हर वर्णा के क्लियरली ले डाउन किए गए। तो according to the system rulers and fighters को क्षत्रिया बोलने लग गए, प्रीस्ट एंड टीचर्स को ब्राह्मणास बोलने लग गए, पेजेंट्स एंड टैक्स पेयर्स को वैश्यास बोलने लग गए, और जो इन तीनों सेक्शन, इन तीनों क्लासेस को सर्व करते थे उनको शूद्रास या लेबरर्स बोलने लग गए। तो guys, this is all about this chapter. तो we have discussed completely about the state and Varna society in the age of Buddha. Complete the questions, revise the chapters properly. We'll meet you in the next session, the next chapter. Thank you so much.